Hello everyone, देखे question number 15 Question number 15 में क्या कहता है In an equilateral triangle ABC D is a point on the side BC Such that BC is equal to 1 by 3rd of BC Prove that 980 square is equal to 780 square चलो ठीक है, सबसे पहले दो हम equilateral ले एक triangle मनाते हैं ये रहा है एक equilateral triangle ठीक Equilateral triangle कहों सा होता है जिसकी सभी sides क्या होती है Equal, ठीक है, सारी sides क्या होंगी ठीक है, तो माल दो ये वाली side B मैंने A माल दी ठीक है, अगर ये A है तो ये भी कितनी होगी A, और ये वाली भी कितनी होगी A होगी, या नहीं ठीक है, उसके बाद कहता है D is a point on side BC D कोई point है, यहां माल दो हमने एक D point लिया, जो कि side BC पे है clear, such that BD, अब ये जो BD है न, ये किसके एक वाल है 1 by 3rd of that BC, ठीक है Prove that Prove क्या करना है आप हो, 9 AD स्केर AD, AD मतलब ये, तो AD पे हम ऐसे कर देते हैं AD, clear is equal to 7 AB का स्केर 7 AB का स्केर, मतलब इसके एक वाल करना है हमें, ठीक, इतनी बात तो सबसे पहले देखो, solution में देखते है, given क्या है हमारे पास given है, सबसे पहले हमारे पास BD, is equal to 1 by 3 of BC, और BC मैंने कितनी लिए, A, क्योंकि सारी मैंने sides A मानिया, तो BC भी कितनी होगी, A तो इसका मतलब BD की जो value है, हो कितनी आ गई, A by 3 इतनी बात क्लियर है, to prove क्या करना है हमें, to prove देखो to prove के लिए हमारे पास है 9AD square equal to 7AB square, यह हमें to prove करना है, ठीक है, तो इसमें देखो एक construction करो आप साब से बाते, तो construction क्या करनी है आपने एक perpendicular low BC के उपर, ठीक है, मान लो ये एक इसको point मान लो, ठीक है तो हम लिगेंगे, A, E is perpendicular on BC ठीक है, construction है अब देखो, इतनी बात आपको समझनी है कि equilateral triangle के अंदर अगर कोई perpendicular डालते हैं हम, ठीक है तो वो क्या अगरता है, उसको equally divided करता है मतलब वो क्या होता है, bisector होता है, उस side BC का equilateral triangle में, ठीक है तो ये bisector है, तो bisector है, तो इसका मतलब क्या ये BE equal to क्या हो जाएगी EC, और इसका मतलब क्या है कि BC का, half ये BE है और EC भी क्या है, half of BC है, समझरो इतनी बात, क्योंकि ये पूरी line A थी, और अगर मैंने का ये perpendicular है, और equilateral triangle में अगर हम perpendicular डालते हैं, तो equally divided दाते हैं तो इसका मतलब ये BE कितनी रह जाएगी अगर ये BE की बात करूँ और इस EC की बात करूँ, ये A by 2 और ये भी कितनी, A by 2 समझरो या नहीं बात को, ठीक है लिए रेतनी बात, तो अब ये perpendicular डालते हैं, ये भी 90 होगा और इधर भी AB क्या होगा, 90 होगा simple, ठीक है, चलो, proof में चलते हैं proof में देखो ज़रा, अब हम कैसे consider करें, कि कौन सा triangle नहीं सबसे पहले हैं देखो जो भी हमें proof करना है, 9AD square इसकेर इसकेर, तो AD square देखो कहा है, AD इसमें, अगर ये AD है, तो Pythagoras अगर लगाएं, तो हमें right-angled वाली side भी चाहिए, right-angled वाली side कौन सी है AE, तो ये वादा triangle अगर consider करो AED, तो AD की कुछ value आएगी, देखके in triangle AED ठीक है, लगाओ Pythagoras, Pythagoras में 90 के सामने वाली क्या side होती है hypothesis, तो इसका मतलब AD का square equal to AED में लगा रहे हैं, हम ये ठीक है, तो AE का square plus DE का square, AE का square plus DE का square, clear इतनी मैं, या नहीं, ठीक है अब देखो जेरा, अब मुझे इन दोनों की values अगर पता चल रहे हैं, किस प्रीके से AE की और DE की, तो questions बड़ा आराम से सब्सक्राइब है, या नहीं, ठीक है, देखो कैसे मैं बड़ाता हूँ पहले DE की value देखते हैं, हम कैसे निकाल सकते हैं, देखो अगर ये BE है, ये पूरी line क्या ये, BE BE मुझे पता कितनी है, A है और BD मुझे पता कितनी है, BD की value given है यहाँ से, हमें A by 3 है तो DE निकल नहीं सकता, देखो इसको माँद लो, first देखो, BE is equal to में है हमारे पास BD plus DE, है ये, ठीक है तो यहाँ से, देखो na, BE किसकी value है BD plus DE, मुझे किसकी value चाहिए, DE ये रही DE, DE की value आजाएगी BE minus BD समझ रो इतनी बास, या नहीं BE की value मुझे बता कितनी है A by 2, clear है, ये मैंने बताया था BE की value कितनी है, A by 2 तो ये आगया, A by 2 minus BD की value हमारे पास given है, ये देखो 1 by 3 of BC थी, तो BC को हमने A ही मनना था A by 3, यहाँ से आगया, ठीक है, तो BD की value आ गई A by 3 B, बताओ इतनी बास, clear है या नहीं है, ठीक है उसके बाद क्या करना है आपको, देखो LCM लो इसका ज़रा कितना आएगा LCM, 6 या देगा आपके बास, 3A minus देखो LCM तो लेना आता है न आपको, देखो 3, 2 तो कितना हो गया, ये 6 इस number को इससे divide करेंगे 3 आएगा, फिर जो आता है number उसको उपर बाद से multiply करता है तो 3A आगया, फिर ये 3 है जो 6 से क्या करेंगे हम इसको divide, ठीक है ठी, तो 3, 2 ता 6 2 आगया, 2 into A, 2 A ये इसे निकालता है, ठीक है, ये DE तो DE की value जो आएगी हमारे पास, वो कितनी आजाएगी यहां से DE की value आगई, A by 6 कितनी बाद clear है, ठीक है, ये आई DE की value, A by 6 इसको मादो, second clear, ऐसे ही मैं इस AE की value भी निकाल सकता हूँ अब AE की अगर value निकालना है, वो कैसे निकालना है यहां से निकाल देते हैं, देखो, AE ये रहा, AE की value चाहिए मुझे, ये वाले AE की, ठीक है, अगर इस AE की value में निकालना चाहूँ, तो कैसे निकालना हूँ, देखो, बहुत easy है ये, कोई सा भी triangle consider कर दो, चाहिए, ये वाला चाहिए, ये वाला, ठीक है, चाहिए, मैं ये वाला consider कर देता हूँ, AE की value निकालना के लिए, AE, C, ठीक है, इंट्रेंगल, AE, C, क्योंकि देखो, ये क्या है, 90 degree, 90 degree से हमने hypotenuse ही होगी, ठीक है, तो या जाएगा आपके आपके बास, AC का square, equal to, AE का square, plus EC का square, clear, इतनी मत, कहां से आई है, हमारे बास, Pythagoras से, ठीक है, by Pythagoras, clear, अब तो बहुत simple है, AE की value भी मुझे, निकालना ही है, तो AE इधर लेता हूँ, मैं, AE चलो, यहां रखते हैं, इसको, AE square इधर रहेगा, ठीक है, तो या जाएगा, AC square, minus EC square, अब देखो जाएगा, AE की value जाएगा, AC की value देखो कितनी है, A minus, EC की value बताई थी आपको, कितनी है, A by 2, इनका क्या है, square, square कर दो, square, और इसका भी, square, कितना देगा यह, A square minus, A square by 4, AE का square, ठीक है, क्या करें, हम इसमें भी, LCM ले ले लेते हैं, चलो, LCM लेखो, LCM लेखो, 4, इधर 1 है, तो divide करेंगे, 4 ही आएगा, 4, A square minus, divide करेंगे, तो 1, 1 into A square, A square, और यह कितना आजाएगा, आपके पास, यहाँ से, 3, A square by 4, AE square, तो इसको हम, third माल लेते हैं, equation, third, यह इसको माल लो, third, ठीक है, अब देखो जाएगा, मेरे पास, first equation में क्या था, AD square, equal to AE square, plus DE square, इनकी values, put कर देखते हैं, बहुत ही simple है, ठीक है, देखते है, put, second and third in first, देखो, first में क्या था, AD square, equal to AE square, तो AE square इसमें given ही है, हमारे पास कितना है, 3A square by 4, plus DE square कितना है, तो हमारे पास तो जो value आई था, simple DE कि आई थी, तो DE कि value A by 6, और इसका square है, तो square, simple हो गया question, ठीक है, अब देखो, यह इस answer आजाएगा, बस, यह है, 3A square by 4, plus, यह तर कितना आजाएगा, A square, और यह आजाएगा, 36, 36, clear, इसका LCM लेते हैं, देखो, LCM कैसे लेते हैं, 4, 36, ठीक है, 33 is a 9, 94 is a 36, तो यह 36 LCM, डिवाइड करेंगे, 36 को 4 से डिवाइड करो, 4, 9 is a 9, 9 आया है, उपर वाले को multiple करते हैं, 9, 3 is a 27, clear रिक्तिम है, और A square, plus, इसको डिवाइड करेंगे तो 1, 1 into A square, A square, कितना आगय यह हमारे पास, 27 a square, plus, a square कितना आगया है, 28 a square by 36, ठीक है, और इधर क्या चलता था आपके बास, ad square, simple, अब तो देखो, बहुत simple हो गया, यह 4 पर कटा जाएगा, 4, 7 जा 28, and 4, 9 जा 36, ठीक है, तो यह आगया आपके बास, 7 a square by 9, और इधर क्या है, ad square, clear इतनी मत, तो बस, simple ह जाएगा 9, कितना हो जाएगा इधर, 9 ad square, और इधर कितना है, 7 a square, अब देखो, a हमने, देखा था है, यहाँ पर, ट्रेंगल में, a हमने सभी को मान दिया था, a, b को भी, b, c को भी, और a, c को भी, तो उसने किस केकपल कहा है, हमने करने को, a, b के, ठीक है, तो बस, a को क्या रख दो, a, b, रख दो, यह a है, जो, a, b के पोद है, ठीक है, तो यहाँ, अगर हमने देखना है, proof के अंदर, a, b दिया हो है, तो बस, क्योंकि तीन दो में, कुछ भी, रख सकते है, हम तो लेकिन, जो proof में, कहा है, उसने करने को, तो बस, वही करेंगे, फिर, a, b, रख दे वही करना, यह वहता सिम्पल ता कोष्या, कुछ न? क्या, थैंक यू!